हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू आर यूट्यूब चैनल आज हम बनाएंगे फेस्टिबल से स्पेशल गुलाब जामुन ये देखिए अंदर से ये कितना सौफ्ट और जूसी बना है आप इस रासिपी को ज़रू ट्राइ करें सबसे पहले हम इसका सीरफ बनाएंगे एक कढ़ाई क्या पैन में हम लगबग टू कप सुगर लेंगे हमने ये वाले कप से मिजर किया है आप किसी भे कप से मिजर का सकते हो इसी कप से हम लगबग 1.5 कप वॉटर लेंगे और फ्लेम को आन कर देंगे और इससे बोयल होने दे मिक्स करने के बाद अभी समें क्रश्ट किये हुए इलाइची बॉर्डर डालेंगे आप चाहें तो इसमें केसर के धागे और गुलाब जल्वी डाल सकते हैं अब यह बॉयल होना इस्टार्ट हो गया है जब बॉयल होना इस्टार्ट हो जाए इसके बाद मीडियम फ्लेम पे थाली लेंगे और इसमें लगब 200 ड्राम मावा लेंगे जिसे हम खुआ बोलते हैं मावा को अब हमें इसे मिक्स करना है इसे हातों के हल से ऐसे बिलकुल अच्छे तरह से रगड़ लेंगे कि देखिए इसे हम ऐसे कर लेंगे ताक कि मावा में जो छुटे चुटे पार्ट से वह बिलकुल अच्छे तरह से मिक्स हो जाएं कि देखिए यह बिलकुल प्लेन हो जाएगा तब इसमें कोई भी पार्टिकल्स नहीं रजाएंगे ऐसे ही हम सारा कर लेंगे ऐसा करने से मावा बिलकुल स्मूथ हो जाता है और गुलाब जामुन बहुती सॉफ्ट बनते ह मावा कितना स्मूथ हो गया है ऐसे ही हमें पूरे मावे का करना है और जो हमने कर लिया है उसे हम साइड में रखते जाएंगे अगर आप मावा घर पे ट्राइक करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है या आप इसे मार्केट से भी ले सकते हैं ये देखे हमने सारे मावा को बिल्कुल स्मूथ कर लिया है अब हम इसका डो बनाएंगे हम इसमें मैदा यूस कर रहे हैं हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके मैदा एड़ करेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे हम इसमें टोटल 4 से 5 टीस्पून मैदा यूस करेंगे हम ऑगला है नारा खुवा सूख़ा तो कम मैदा लगेगा। अगला हैँ तह में कम मैदा लगीगा। अगर घृलख सकता है। एक करने मेदा अगला धून lash fine करें। दिने मेदा हिश सकते हैं। इसके कम मैदा ही यूजे लाश्ट में हम थोड़ा सा मैदा instead करने कर कर लिया अब हम बिल्कुल थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालेंगे बेकिंग सोडा डाले से गुलाब चामून बहुत ही फूले फूले बनेंगे और बहुत ही अच्छे दिखेंगे इसे बिल्कुल अच्छे तरह से मिक्स कर लिए अब इसे हम हलका सा गूत लेंगे हमें इसे ब जा रही है तब हमारे डो बिल्कुल perfect है यह देखे कितने आसानी से बॉल्स बन जा रहे हैं अब हम इसे set होने के लिए रखेंगे थाली में जो extra बॉल लगें हैं उसे सब हम एक सेथ कर लेंगे और फिर अब हमें एक बोल लेंगे बोल में ये डो को हम रख देंगे रखने के बाद इसे ढख के लगबग 10 मिनट्स तक रख देंगे ताकि हमारा डो सेट हो जाए ये हमने मिश्री ली है आप शेहन तो ड्राइफ रूट्स या आप रामदाना भी यूस कर सकते हैं छोटी से बोल्स लेके इसे बिल्कुल गोला करेंगे कि देखे हमें इसे बहुती चिकना करना है हलका गोला करने के बाद बीश में होल बना लेंगे होल में जो हमने मिश्री ली है उसे डाल देंगे ऐसा करने से हमारे गुलाब शामुन अंदर तक बिल्कुल सौफ्ट बनेंगे कच्चे नहीं रहेंगे अब इसे हमें बहुती अच्छे तरह से गोला करना है हमें गोला दोनों हतीलियों के बीच में ऐसे करते हुए बनाना है और इसे हमें थोड़ी देर तक बनाना है ताकि इसमें कोई क्रैक्स न रह जाएं इसे तब तक गोला करना है जब तक ये बिल्कुल सौफ्ट न हो जाए और बिल्कुल भी क्रैक्स न रहें गोला करने के बाद इसे एक प्लेट में रखते जाएंगे और बाकी गोले भी बना लेंगे जैसे हमने पहले बनाया है छोटे से पार्ट्स लेके इसे रोल करेंगे आप चाहनती से ऐसे दबा दबा के भी रोल कर सकते हैं अब हम इसमें hole करेंगे और इसमें जो हमने मिश्री ली है उसे फर देंगे आप चाहें तो dry fruits भी फर सकती हैं पर मिश्री बिल्कुल अच्छे तरह से गल जाएगी इसे अच्छे तरह से रोल करके plate में रखते जाएगी ये देखे हमने इसे बिल्कुल clean बनाया है ऐसे ही हम सा मूटी सी बॉल्स डालें गे जब बॉल्स मेंसे बॉब्ल्स별 क्रियेट होने लगे तब तेल बिल्कुल अच्छ सरस से कर्म हो चुका है अब हम तेल मेंसे बॉल्स नेकालेंगे और जो हमने गुलाब जामुन के लिए बनाया है रोल्स उसे डाल देंगे, एक ठो डालनी के बाद इसे हलका सा ऐसे चला लेंगे, और फिर दूसरे बॉल्स को डालेंगे, दूसरा डालनी के बाद इसे भी हलका सा चला लेंगे, ताकि ये कढ़ाई में ना चिपके और एक दूसरे से भी ना चिपके, ऐसे ही करते हुए हम तक बग 5 बॉल्स डालेंगे हम इस पैचुला से इसे बहुत ही तेजी से नहीं पलटना है बिल्कुल हलके हास से वह भी हम तेल में इसे ही हिलाएंगे इसको यह देखिए अब यह ब्राउन होना स्टार्ट हो गया है हम इस पैचुला को बहुत ही धीरे से यूस करेंगे फ्ले से हलका डार्क ब्राउन करेंगे कि देखिए ऐसा ब्राउन हमें करना है अब यह बिल्कुल पॉफेक्टली फ्राई हो चुका है जब यह पूरे तरह से डार्क ब्राउन हो जाए तब हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे यह देखिए अब यह बिल्कुल अच्छे तरह से हो गया है हमें इसे लो फ्लेम पे ही फ्राइ करना है ताकि ये अंदर से भी बिल्कुल पक जाए थोड़ी देर में ये पूरे तरह से डार्क ब्राउन हो जाएगा इस स्टेच पे हमें इसे तेल से बाहर निकालना है इससे जादा ब्राउन नहीं करना है नहीं तो हमारे खुल वालस के उसे भी dry k Цurie गर्म तेल में बाल को डालेंगे और इसे चला लेंगे एक बार स्पीच ला से यह देखिये खुलाबयजामु कितने मप्राइट करेंगे और इसे बिल्कुल ब्राउन होने तब फ्राइट करेंगे खोड़ेट तेल में ये बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा इसे स्टेज पे हम इसे तेल से बाहर निकालना है हमने इसे बिल्कुल लो फ्रेम पे ही फ्राई किया है आप भी इसे लो फ्रेम पे ही फ्राई करें इसे प्लेट में निकालते जाएंगे अब हमने सारे फ्राई कर लिए सीरा हमार ते जारा हल्का कर्म हम इसे बहुत गन भी नहीं रखेंगे और भोछ थंडा भी नहीं रखेंगे हल्की गर्म में में विह तक ठाल किर uns एक बलाब जाम लाए भी स्योपा गर्म land इसे एक बार अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे एक बार मिक्स कर लेंगे और फिर बाकी बच्चे गुलाब जामुन को भी डाल देंगे हमने इसे कढ़ाई में डाला है ऐसा करने से गुलाब जामुन फूलने के बाद एक दूसरे में चिपकेंगे नहीं अब इसे मिक्स कर ले रहे हैं बहुत ही जूसी आप इस रातिपी को जुरूर ट्राइए करें और अगर आपको हमाई रस्पीज अच्छी रखती हैं तो प्लीज लाइक कमिन आइज शेयर करें और हमारे अगले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स फर वाचिंग